किसान भाइयों नमस्कार। इस समय जो कि प्याज की बुआई का आखिरी समय चल रहा है और इस समय हमारे यहाँ प्याज की बुआई चल रही है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। यह लगभग एरिया जो है कि एकड़ का छठवां भाग है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लाइन से लाइन की दूरी जो है कि मैक्सिमम दूरी यहाँ पर जो हमने रखा है, यहाँ पर करीब पाँच अंगूर है और पौधे से पौधे की दूरी आप छः से सात अंगूर, यानी कम रख रहे हैं तो आप कम से कम छः अंगूर और ज़्यादा से ज़्यादा सात अंगूर पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी पाँच अंगूर होनी चाहिए। यहाँ पर देख रहे हैं। सबसे पहले नर्सरी से बीज जो कि हम उसे अलग कर लेते हैं, उसके पश्चात यहाँ पर बुआई करते हैं। और यहाँ पर अभी आप देखेंगे कि हम बुआई किस तरह से करते हैं। पहले कुदाल की मदद से किया जाता, कुछ कहीं पर होता है कि कुछ किसान भाई पले लेवा विधि पलेवा करके उसमें गुड़ाई कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर जो होता है हमारे यहाँ यहाँ पर कुदाल की मदद से लाइन बनाई जाती है। उसके बाद उसमें बीज छः से सात अंगूर की दूरी पर कर दिया जाता है और लाइन से लाइन की दूरी जो कि पाँच अंगूर पर खींची जाती है, जो कि कुदाल की मदद से खींची जाती है। जब हम अपनी पंक्ति कुदाल की मदद से खींचते हैं तो इस बात का अवश्य से ध्यान रखना चाहिए कि बगल वाली पंक्ति में बिछाए गए बीजों पर मिट्टी उतना ही ढके कि केवल जड़ ढक जाए, अन्यथा ज़्यादा मिट्टी ढक जाने की वजह से हमारे प्याज का जो साइज कंद का होता है वह छोटा रह जाता है। उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पर जो हम छः से सात अंगूर पर प्याज की जो बीज होते हैं यहाँ पर लाइन में पंक्ति से फिर दोबारा बिछ बिछाते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा सात अंगूर ले सकते हैं, अन्यथा छः अंगूर पर आप इसकी रोपाई करें। उसके बाद हम इसे अपन अपना सिंचाई कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर फिर निराई गुड़ाई की प्रक्रिया होती है, वह सेम इसी प्रकार से फिर पंक्ति बनती जाती है और यहाँ पर बीज ढक जाते हैं। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।